Hello guys, welcome back to this Python series. शायद आपने इस वीडियो को सिलेक्ट किया होगा उसका थंबनेल देख के। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे constants in python. क्या python में constants एग्जिस्ट करते हैं? अगर करते हैं तो हम कैसे उन्हें यूज़ करते हैं? अगर नहीं करते हैं तो constants को हम कैसे डिफाइन करते हैं python में? तो python में constants को कैसे बनाया जाता है? तो इस सारे सवालों के आंसर्स हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि constants एंड वेरिएबल्स होते क्या है। तो generally we define constants as something that doesn't changes. तो कांस्टेंट एक ऐसी एंटिटी होती है जो एक बार क्रिएट करने के बाद उसमें हम बदलाव नहीं कर सकते, उस पर हम चेंजेस नहीं कर सकते। एंड वेरिएबल एक ऐसी एंटिटी होती है जो एक बार क्रिएट करने के बाद हम उसमें चेंज कर सकते हैं, that keep changing, तो उसमें हम बदलाव कर सकते हैं। तो constants चेंज नहीं होता है एंड वेरिएबल्स चेंज होता है। अगर आपने सी एंड जावा प्रोग्रामिंग करी है तो आपको पता है कि कैसे हम constants को डिफाइन करते थे सी एंड जावा में। सी एंड जावा में हम यूज करते थे कीवर्ड्स का फॉर डिफाइनिंग constants. सी में हम यूज करते थे कुछ C O N S T const keyword का, एंड जावा में हम यूज करते थे कुछ फाइनल कीवर्ड का। तो इन कीवर्ड्स का यूज करके हम सी एंड जावा में कांस्टेंट को डिफाइन करते थे। तो जब भी हम किसी वेरिएबल को उन कीवर्ड के साथ यूज करते थे तो वो कांस्टेंट बन जाता था, उसको हम बाद में चेंज नहीं कर सकते थे। But what about Python? अगर python में हमें constants को क्रिएट करना है तो कैसे क्रिएट करेंगे? क्या python में कीवर्ड्स का यूज होता है? तो चलिए देखते हैं। तो अब मैं बात करने जा रहा हूँ इस वीडियो का मेन मुद्दा, that is constants in Python. तो Python has no concept of constants. Python में कांस्टेंट से लेकर कोई कंसेप्ट है ही नहीं। जैसे वो सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में एंड जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में एग्जिस्ट करता था, वो python में एग्जिस्ट नहीं करता है। तो python में कांस्टेंट से लेकर कोई कंसेप्ट नहीं है, आपको ये दिमाग में डाल लेना है। We can't define और create constants in Python. हम python में constants को डिफाइन नहीं कर सकते, ना ही उसको क्रिएट कर सकते हैं। तो python में constants नाम की कोई कंसेप्ट नहीं है। But what if we need constants? अगर हमें python प्रोग्राम में constants को बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे? तो देखिए, बात कुछ ऐसी है कि python में constants एग्जिस्ट नहीं करता है, लेकिन python में आप फील ले सकते हो constants का। अगर आपको constants को डिक्लेयर करना है अपने python प्रोग्राम में, तो आप क्या करोगे कि जो वेरिएबल नेम है उसको लिखोगे कैपिटल लेटर्स में और अपने दिमाग में ये डाल लोगे कि वो कांस्टेंट है।
और उसको आप throughout the program constant treat करोगे। लेकिन जो python इंटरप्रीटर होता है वो कॉन्स्टेंट्स को नहीं जानता है। वो क्या करेगा, वो चेंज कर सकता है उस कांस्टेंट वैल्यू को। तो सिर्फ आप फील ले सकते हैं कांस्टेंट से लेकर python में। तो चलिए मैं आपको ये एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। सपोज मुझे एक python प्रोग्राम लिखना है एरिया ऑफ सर्कल को काउंट करने के लिए, तो इसके लिए मुझे एक कांस्टेंट की आवश्यकता पड़ेगी, दैट इज पाई। पाई की जो वैल्यू है वो है 3.14 और ये कांस्टेंट रहेगी थ्रू आउट द प्रोग्राम। लेकिन हमारे पास ऐसा कौन सा तरीका नहीं है python में जिसका यूज करके हम पाई को कांस्टेंट बना सकते हैं, लेकिन हम इसका फील ले सकते हैं। हम क्या करेंगे, ये जो पाई वेरिएबल है उसको कैपिटल लेटर में डिक्लेयर करेंगे और अपने दिमाग में ऐसा सेट कर लेंगे कि ये जो पाई है एक कांस्टेंट है। जब भी आप आगे प्रोग्रामिंग करोगे तो पाई को एज अ कांस्टेंट ट्रीट किया जाएगा। तो इस तरह हम python के कॉन्स्टेंट्स को बनाते हैं। तो thanks for watching this video. उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक this video. अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe this channel, it's free.